हाय गाइस, स्वागत है आप लोगों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम Janet है। अगर आप लौट के आ रहे हो thank you आपके लाइक, सब्सक्रिप्शंस, कमेंट्स के लिए, आपके Donations के लिए, आपके फुल ऑन सपोर्ट के लिए। अगर आप पहली बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। ओके, ये एक स्टोरी है जो आ, मैं आज एनर्जी चेक इन में करने वाली थी दोपहर के स्लॉट में, but I am feeling so restless, ठीक है, कि मुझे लगता है कि इसे अभी मुझे रिकॉर्ड कर लेना चाहिए, एक अलग ही वीडियो मुझे इसका रखना चाहिए और मैं इसे नौ बजे के स्लॉट में रिलीज़ करूँगी। ओके ओके, एक सिचुएशन है, ठीक है, एक TWINFLAME COUPLE है जो जिन्हें एक्चुअली अलग किया गया था जान की धमकी दे करके, ठीक है। ये कार्मिक्स जानबूझ के, स्पेशली लड़की का जो डिवाइन फेमिनिन जो है, यहाँ पर डिवाइन फेमिनिन लड़की ही है और मैस्कुलिन एक लड़का है, ठीक है। डिवाइन फेमिनिन को जान से मारने की धमकी दे करके इन दोनों को अलग किया गया, ठीक है, और एक सोलमेट के साथ डिवाइन फेमिनिन की शादी करवाई गई ज़बरदस्ती का, ठीक है ना, क्योंकि बात जान पे आ गई थी, they did not have a choice, understand. ये जो सिचुएशन जब प्ले आउट हुआ तब एनर्जीज बहुत नेगेटिव थी और ये दोनों लड़के भी ठीक से लड़ नहीं पाए, ठीक है ना। लड़का पीछे इसलिए हटा था क्योंकि उसे लगा कि वो अपने बंदी को खो देगा हमेशा हमेशा के लिए, लाइक जान से खो देगा, इससे अच्छा है कि वो डिस्टेंस मेंटेन करे। नाउ यहाँ पर एक अमेजिंग ट्विस्ट आया है सिचुएशन में। अब लड़की के साथ यहाँ पर ज़बरदस्ती हुई है, ठीक है, जो सोलमेट था उसने एक लेवल की ज़बरदस्ती की है एंड उनका एक बेबी भी हुआ। नाउ ट्विस्ट ये है कि ये जो बेबी है ये एक स्पिरिचुअल बेबी है। ये जो रियल ट्विन फ्लेम्स है, डिवाइन मैस्कुलिन डिवाइन फेमिनिन की ये एनर्जी बेबी है, ठीक है ना। एंड ये बेबी डिवाइन मैस्कुलिन की एनर्जी को एम्बॉडी करता है to the point, to the point कि ये जैसे जैसे बड़ा होगा वो वैसे वैसे डिवाइन मैस्कुलिन की तरह दिखने लग जाएगा। ना मैं अपने स्पिरिट गाइड्स के साथ इस बारे में बात कर रही थी कि अगर बच्चा डिवाइन मैस्कुलिन की तरह दिखने लगेगा उस, तो सब कोई तो डिवाइन फेमिनिन के ऊपर उंगली उठाएगा ना, सेइंग कि ज़रूर इसने कुछ धोखाधड़ी किया है, है ना, चीटिंग का इल्ज़ाम लगेगा ही। तो माय स्पिरिट गाइड्स वर लाइक, हाँ जिन्हें कमीनापंथी करना है वो तो हर हाल में करेंगे, वो तो ऑलरेडी कमीनापंथी कर ही चुके हैं, बट बेबी इस सोलमेट का ही है, ये डीएनए टेस्ट प्रूफ कर देगा।
ठीक है। बट बेबी की एनर्जी, उसकी ऑरर और उसका चेहरा जो डिवाइन मैस्कुलिन पे गया है, ये बहुत ही ज़रूरी था, इसलिए क्योंकि ये एक तमाचा होगा उन कार्मिक्स के ऊपर जिन्हें लगा था कि वो डिवाइन सोल्स के साथ ऐसे पागलपंती कर सकते हैं। उन्होंने जानबूझ के इन दोनों को अलग करा, इन्हें टॉर्चर किया एंड डिवाइन फेमिनिन यहाँ पर बहुत गंदे तरीके से टॉर्चर हुई है एंड बेबी भी बहुत ही ट्रॉमेटाइज्ड, I heard वो पहले के छः महीने ट्रॉमेटाइज्ड होकर के पैदा होगा, ठीक है। एंड उसे अट, वो अटैक की तरफ भी बहुत ज़्यादा प्रोन्ड होगा, लाइक बहुत सारे साइकिक अटैक्स पहले के छः महीने बेबी को झेलना होगा, ठीक है ना। बट गुड न्यूज़ ये है कि ये बेबी एक STARSEED BABY है और बहुत जल्द बाय दी एज वो नौ साल का होगा। This is a very specific reading जो मुझे मिली है, ठीक है। बाय द टाइम कि वो नौ साल का होगा, उसे एक्चुअली इस बात का पूरा ज्ञान हो चुका होगा कि ये सोलमेट, डिवाइन फेमिनिन का जो सोलमेट है या जो हस्बैंड है, ये एक्चुअली इसका असली फादर है ही नहीं और ये बेबी ही डिवाइन मैस्कुलिन और डिवाइन फेमिनिन को एक करेगा। And I heard this was कुछ एक कपल है जिसके लिए ये बेटी होगी एंड कुछ के लिए ये बेटा होगा, बट ये STARSEED बच्चा है, ठीक है। ये बच्चा एक सोल पर्पस के साथ जन्म लेगा और उसका पहला पर्पस यही होगा कि अपने असली मॉम डैड को एक करना, ठीक है। Mind you guys, divine feminine यहाँ पर बहुत टॉर्चर हुई है, ठीक है। बहुत सारे ट्रॉमास उसे फेस करने पड़े कार्मिक फैमिलीज़ के चलते। यहाँ पर इनफैक्ट जो सोलमेट का बहन है, बहन है भाई है, वो डिवाइन फेमिनिन पर इल्ज़ाम लगाएँगे कि इसने ज़रूर धोखा दिया है, नहीं तो बच्चा डिवाइन फेमिनिन के एक्स की तरह कैसे दिखता है, है ना। बट उन, उनका दिमाग बौखला जाएगा इस रियलाइजेशन के साथ भी कि वो बंदा तो बहुत पहले ही शहर छोड़ चुका है, इन दोनों के बीच में सालों साल कोई कांटेक्ट नहीं हुआ है, तो फिर ये बेबी उसके जैसे कैसे दिखता है।
सो ये बेबी जीता जागता एग्जाम्पल होगा कि ये ट्विन फ्लेम्स हैं और इन्हें चाहकर भी अलग नहीं किया जा सकता है। इस बेबी पर पहले के छः महीने बहुत खतरा मंडराने वाला है, ठीक है, बहुत साइकिक अटैक्स होंगे, बट बाय द टाइम वो नौ साल का होगा वो खुद अपने मॉम को ले करके, लाइक अपने मॉम को अपने असली फादर के बारे में वो पूछताछ करेगा, पता करेगा कि उसका चेहरा इतना अलग क्यों दिखता है। He will come to know about the story. वो इंक्लाइन फील करेगा और वो खुद अपने फादर की तरफ अट्रैक्ट होता हुआ जाएगा टू द पॉइंट कि वो अपने मॉम को अपने साथ लेकर के उसी शहर में जाएगा जहाँ पर उसका असली डैड है, डिवाइन मैस्कुलिन है। अरे ये बच्चा ही निमित्त बनेगा इन दोनों का एक होने का। ये बहुत ही स्पेसिफिक और एक अमेजिंग स्टोरी लाइन मुझे कल रात को मिली थी और मुझे लगा था कि मैं आज के चेक इन रीडिंग में करूँगी क्योंकि कल पूरी, पूरा दिन, ठीक है, वीडियोस प्ले हुए, ठीक है, तो आई वाज लाइक आप लोगों को तो भी थोड़ा सा ब्रेक दे देती हूँ एंड चेक इन में करेंगे, बट देन यहाँ पर एक अलग ही मुझे इसका वीडियो बनाना पड़ा एंड इसका टाइटल भी मुझे, मैं सोच रही हूँ इसका टाइटल क्या रखूँ, divine baby first soul purpose, ऐसा कुछ रखना पड़ेगा, कुछ अमेजिंग रखना पड़ेगा बिकॉज ये बेबी सच में एक अमेजिंग काम करता है। आते ही इतना टॉर्चर सहने के बाद भी वो अपने मॉम डैड को एक कर ही देता है। एंड ये एंड आई आस्क स्पिरिट कि क्या ये ऑलरेडी प्ले होना शुरू हो चुका है क्या, तो स्पिरिट वाज लाइक हाँ ये ऑलरेडी शुरू हो चुका है। एंड गुड न्यूज़ ये है कि ये बच्चा अब बहुत जल्द, ठीक है, ऑलमोस्ट ये वो नौ साल के आसपास आने को है, तो इसकी जो अवेकनिंग है ये ऑलरेडी ट्रिगर्ड हो चुका है। मैंने कहा था ना गाइस कि हमारा जो नेक्स्ट जनरेशन होगा, जो एडवांस बेबीज़ होंगे, वो बहुत जल्द उनकी अवेकनिंग हो जाएगी। ये बेबी बाय द टाइम वो नौ साल कंप्लीट करेगा, उसका अवेकनिंग का फर्स्ट स्टेज वो क्लियर कर चुका होगा। This was an amazing one. अगर आपको ऐसा अब देखने को मिलता है, ठीक है, कोई सिचुएशन देखने को मिलता है, तो प्लीज़ मुझे आकर के बताना, बिकॉज़ ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टोरी थी and I was like really excited about this one. ये मतलब मिरेकल चाइल्ड जिसे नहीं कहते, मिरेकल वाला सिचुएशन है, ठीक है। आप लोग अपना ध्यान रखो, मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने अगले वीडियो पे। Take care, bye.